Hello student, YouTube channel excellent exam में मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों बाईस फरवरी को आपका हिंदी का पेपर है। तो दोस्तों आज हम हिंदी का पेपर लेकर के आए हुए हैं। पहले तो आपको ये पता चल जाएगा कि बाईस फरवरी में आपको कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और कैसे क्वेश्चन को आपको हल करना है, ताकि आपको पूरे समय आप जल्दी जल्दी सभी क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर पाएँ। और दोस्तों आपको ये भी पता चलेगा कि बहुत सारे इसी में से बहुत सारे क्वेश्चन आपको बाईस फरवरी के पेपर में हिंदी में भी आपको दिखेंगे। तो सभी आपको इस वीडियो को आपको देख लेना है, आपका बहुत सारे डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे। आपको ये भी पता चलेगा कि इन क्वेश्चन में आपको कितना समय ज़्यादा, उससे ज़्यादा आपको समय नहीं देना है, ठीक है। अगर क्वेश्चन ना आए तो आपको क्या करना है, इन सभी क्वेश्चन को, इन सभी टॉपिक को आज इसी पेपर के माध्यम से आप सभी को बताने वाला हूँ, ठीक है। तो क्लास में आगे बढ़ने से पहले एक बार आप सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सभी स्टूडेंट जो है इस वीडियो को आप लोग शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में। और चैनल पहली बार है तो चैनल को आप सभी सब्सक्राइब करिए, घंटी को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाले समय की इंपॉर्टेंट क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, ठीक है। तो चलिए बच्चों ध्यान सुन लीजिएगा, जैसा कि आपने थंबनेल में भी देख लिया है, बिल्कुल ऐसे ही पेपर आपको मिल जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चन आपको सेम इसी में से मिल जाएगा पेपर में हिंदी में, क्योंकि हिंदी में ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और क्या क्या आपको जो बचे हुए समय आपके पास, जो भी आपके चंद घंटे जो आपके पास बचे हुए, तो इनमें आपको क्या तैयारी करनी, ये सभी हम इसी पेपर के माध्यम से आपको बीच बीच में बताते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और इस वीडियो के बाद जो है आपको अब आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। आप जो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप अपने एक्सरसाइज के हिसाब से आप तैयारी करिएगा, यानी ज़्यादा से ज़्यादा आप खुद पढ़िएगा तभी आप एग्जाम में लिख पाएंगे। और वीडियो के चक्कर में ज़्यादा आप पढ़ेंगे तो आप बहुत सारे वीडियो देखते रह जाएंगे, समय आपके पास नहीं बचेगा जिससे कि आप तैयारी कर पाए। क्योंकि दोस्तों करना आपको है, आप जब से मेहनत नहीं करेंगे तब तक कितना भी लोग पढ़ा दे, कितना भी लोग बता दे, आप क्लियर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो मेहनत आप जो बचा हुआ वो समय आपको करना है। चलिए ध्यान सुन लीजिएगा, ये पेपर आपको बिल्कुल इसी तरीके से आपको मिल जाएगा। तो हमने जो ये पेपर लिया हुआ है बच्चों, ये आप देख पा रहे होंगे, ये दो हज़ार तेईस का एक सेट हमने पेपर लिया हुआ। हमने इसलिए लिया हुआ जिससे कि आपको ये पता चलेगा किस तरीके से पेपर दो हज़ार तेईस से पूछा गया, तो चौबीस में कैसे आएगा, बिल्कुल सेम पैटर्न रहेगा, ठीक है। तो ध्यान सुनेगा, यानी बाईस फरवरी को जब आपको हिंदी का पेपर मिलेगा तो इसी तरीके से मिलेगा। सामान्य हिंदी केवल प्रश्न पत्र, पूर्णांक आपका बच्चों रहेगा सौ अंक का, समय आपको मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट और पंद्रह मिनट आपको मिलेगा प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए, ठीक है। प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए मिल जाएगा। क्लियर बात। चलिए अब ध्यान सुनेगा, आपके जो पेपर में है ये पेपर आपको दो खंडों में डिवाइड होगा, एक खंड क और एक खंड ख में, ठीक है, खंड ख में। अब ध्यान सुनेगा, खंड क आपका पचास अंक का होगा, उसी तरीके से खंड ख भी आपका पचास अंक का होगा। अब ध्यान सुनिएगा, खंड क में बच्चों जो आपको मिलेगा ये आपके हिंदी से क्वेश्चन रहेगा, हिंदी आपके बुक से क्वेश्चन रहेगा। खंड क में आपके क्या रहेगा, आ, हिंदी आ, संस्कृत से रहेगा, ठीक है, आ, संस्कृत से रहेगा प्लस आपके व्याकरण से क्वेश्चन रहेगा, और इसी में आपके आ, आ, क्या हो जाएंगे, पत्र लेखन हो जाएगा, ठीक है, पत्र लेखन हो जाएगा, इसी में आपका निबंध हो जाएगा। इन सभी क्वेश्चन आपको खंड ब में देखने के लिए मिलेगा। चलिए पेपर जब उठाएंगे तो आप जो है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके पास मिलेगा, जो कि आपका बहुविकल्पी रहेगा, और क्वेश्चन जो फर्स्ट जो रहेगा वो आपके हिंदी गद्य साहित्य के विकास से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, साहित्य के विकास से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब कहेंगे सर इसमें तो बहुत सारे क्वेश्चन कितना याद करेंगे, तो आपको करना क्या है कि आपको दो हज़ार सत्रह से लेकर के दो हज़ार तेईस तक एक बार क्वेश्चन को एक बार पूरी पूरी पढ़ लेनी है आपको क्वेश्चन बैंक से, ठीक है, उतना ही आपको करना है। चलिए यहाँ पर इन सभी क्वेश्चन का हम आंसर एक बार करवा देते हैं, इसके बाद हम फिर आगे बढ़ेंगे और साथ में आप सभी को समझाते हुए भी आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए कहता है कि भाषा योग योग वासिष्ठ के लेखक हैं, तो इसका तीसरा आंसर सही हो जाएगा राम प्रसाद निरंजनी, इसका सही आंसर हो जाएगा। ख कहता सदल मिश्र की रचना है बच्चों, यहाँ पर पूछा हुआ है, तो दूसरा का सही हो जाएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत सारा बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। सदल मिश्र की जो रचना वो नासिकेतोपाख्यान है। चंद्रकांता संतति कृति की विधा क्या है बच्चों, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका उपन्यास हो जाएगा, इसका चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। घ है आपका कि बालकृष्ण भट्ट संपादक थे, तो किसके संपादक थे भाई, तो ये आपके हिंदी प्रदीप के क्या थे, सं, आ, क्या थे, संपादक थे, ठीक है। अंग है आपका कि वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना कौन सी है, तो वाग्धारा इसकी इनकी रचना है। तो पांच क्वेश्चन इस तरीके से आपको सही सही कर लेना, ये आपकी हिंदी गद्य साहित्य के विकास से होगा। फिर बच्चों आपका जब पेपर में क्वेश्चन जो दूसरा होगा ये आपके हिंदी पद्य, ठीक है, साहित्य के विकास से क्वेश्चन होगा, साहित्य के विकास से क्वेश्चन होगा। क्लियर है बात। अब इनमें भी इनमें भी आपको पांच क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक एक अंक का बहुविकल्पी रहेगा, और इसको भी आपको उसी तरीके से करना है जैसे आपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को किए। चलिए क्लियर बात, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहां आप ध्यान सुनेंगे, इन सभी क्वेश्चन को फिर हम अटेम्प्ट करा देते हैं आपको। क्वेश्चन नंबर जो दूसरा क्या कहता है, कितनी नाव में कितनी बार काव्य कृति है, तो बच्चों ये आपका तीसरा इसका सही हो जाएगा। किसकी है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की है। छायावाद की प्रमुख विशेषता क्या है, तो दोस्तों यहाँ आप ध्यान सुनिएगा, सौंदर्य एवं प्रेम, प्रेम ये इसकी प्रमुख विशेषता है, इसलिए दूसरा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अंग की तरफ कहते हैं कि दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष आपसे बच्चों पूछा हुआ है ग में, तो इसका तीसरा सही हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन। दूसरा सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष रहा है वो आपका उन्नीस सौ इक्यावन में रहेगा। बच्चों ध्यान सुनिएगा, आपको करना क्या है, आपको प्रथम द्वितीय तृतीय सप्तक का आपको वर्ष याद कर लेना। ये आपको किसी न किसी में अक्सर पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, पेपर में पूछ सकता है, ठीक है। चलिए अंग घ कहता है कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसको माना जाता है बच्चों, तो इसका क्या हो जाएगा आपका, चौथा आपका सही हो जाए पृथ्वीराज रासो को जो है वो हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। ये भी आपका बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपको क्या कहना है, हिंदी गद्य गद्य और पद्य साहित्य के विकास क्वेश्चन क्या करना, दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार तेईस तक के याद करना। जो रिपीटेड क्वेश्चन, जो रिपीट किया हुआ क्वेश्चन है उसको आपको ज़्यादा पढ़ ले, उसको ज़्यादा याद करनी। क्लियर बात। चलिए अंग कहता है मैथिली शरण गुप्त की काव्य कृति कौन सी है, तो इसका दूसरा सही हो जाए त्रिपथा जो इनकी रचना है। क्लियर बात। इस तरीके से आपने क्वेश्चन नंबर दूसरे पहले और दूसरे का आपने बहुविकल्पी आंसर दे रखा। अब इसके बाद बच्चों ध्यान सुन लीजिएगा, क्वेश्चन जो तीसरे की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन जो तीसरा होगा ये हिंदी गद्य से क्वेश्चन रहेगा। ध्यान सुनिए, कहता है दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का आपको उत्तर देना, और ये देखिएगा दस अंक का रहेगा और आप दस अंक आप प्राप्त कर पाएंगे आसानी से। और सभी क्वेश्चन ध्यान सुनिएगा, प्रश्न का उत्तर आपको देना होगा। देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, कोई भी गद्यांश बच्चों रहेगा, दो क्वेश्चन आपका बिल्कुल कॉमन रहेगा। कौन कौन सा, पहला आपका रहेगा उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखने के लिए दो अंक यहाँ पर, और रेखांकित अंश की व्याख्या करने के लिए दो अंक यहाँ पर रहेगा। बाकी जो ये तीन क्वेश्चन बच जाते हैं ये रहेगा आपका प्रश्न उत्तर। अब कहेंगे सर प्रश्नोत्तर मतलब मतलब ये है बच्चों, इन सभी का प्रश्न का उत्तर जो है इसी गद्यांश में क्या है, निहित है। तो इस गद्यांश को आप ध्यान में पढ़िएगा और इसको खोजिएगा राष्ट्र की कल्पना कब असंभव है। तो यहाँ पर इसमें दी, दिया है कि मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग पृथ्वी हो और मनुष्य न हो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। अब देखिएगा असंभव असंभव, अब कल्पना कब है असंभव, ये देखिएगा इसका आंसर यहाँ से यहाँ सके असंभव। क्लियर देखिएगा इसका आंसर आपको मिल गया, दो अंक आपने पा गया। उसी तरीके से आगे कहता है पृथ्वी और जन दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, तो यहाँ आप देखिएगा कि पृथ्वी और जन दोनों मिलकर या समन्वय या मिलकर मिलकर समन्वय से ही राष्ट्र का राष्ट्र का स्वरूप संपादित होता है या निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे पृथ्वी और जन दोनों मिलकर के राष्ट्र का रूप संपादित करते हैं, निर्माण करते हैं, उनको बनाते हैं। क्लियर बात। पृथ्वी कब पृथ्वी कब मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त की, तो लिखा है यहाँ पर कि जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त की। ठीक है, तो यहाँ पर इसका आंसर ये दे देंगे। दो अंक आपको यहाँ से बच्चों मिल जाएगा, दो अंक यहाँ से, दो अंक यहाँ से, दो अंक यहाँ से, दो अंक यहाँ से। अब उपयुक्त आप गद्यांश का पाठ का नाम और लेखक का नाम लिखेंगे, एक अंक वहाँ एक अंक वहां से आपको मिल जाएगा। इस तरीके से बच्चों आपको यहाँ पर कर लेनी है। ठीक है, अब ये गद्यांश बच्चों जो जो रहेगा वो आपको अथवा करके दो दिया रहेगा, इनमें से किसी एक को आपको करना होगा, जैसे कि एक हमने आपको सरल करके यहाँ पर बता दिया। ठीक है, अब बच्चों ध्यान सुनिएगा, आपको आज रात में करनी क्या है, अगर गद्यांश आपको देखना है तो दो हज़ार सत्रह से लेकर के दो हज़ार तेईस के पेपर में जो गद्यांश पूछा गया उसको आपको कर लेना है, और जो लगातार आ रहा है गद्यांश, ठीक है, जो लगातार पूछा गया गद्यांश उसको आपको कर लेना है। और ध्यान सुनिएगा, दो हज़ार तेईस वाला जो गद्यांश इस पीछे इस बार आया हुआ सात सेट में, उन सभी गद्यांश को जरूर से देख लेना एक बार।
देखने का मतलब ये सभी क्वेश्चन का आंसर आप दे पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ इसका नाम, चैप्टर का नाम और लेखक का नाम याद होना चाहिए। तो दो क्वेश्चन वहां से और बाकी सभी क्वेश्चन आप बना करके कर पाएंगे इसी में से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर जब फोर की तरफ बढ़ेंगे, आपके हिंदी पद्यांश से आधारित आपके क्वेश्चन आंसर रहेगा। ये भी आप देखेंगे दस अंक का रहेगा, दो दो अंक का रहेगा। इसमें भी आपको दो पद्यांश दिया रहेगा अथवा करके, और किन्हीं एक पद्यांश जो आपको आता है उसका प्रश्न का उत्तर आपको यहाँ पर देना होगा। क्लियर बात? चलिए यहाँ पर ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर, तो ये देखिए अथवा करके यहाँ पर दिया हुआ है। तो ध्यान सुनेंगे, जैसे ये पद्यांश दिया हुआ है, पांच क्वेश्चन, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा दिया हुआ है। अब दो क्वेश्चन आपका काम रहेगा। ये देखिए उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए, उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ और पाठ का नाम लिखने के लिए, और एकांकित अंश की व्याख्या करना, ये ये दो अंक यहाँ दो अंक, ये आपका कोई भी आप पद्यांश करेंगे ये आपका क्या रहेगा, कॉमन रहेगा, याद रखिएगा, ठीक है। और बाकी ये तीन क्वेश्चन इसी पद्यांश का उत्तर आपको लिखना होगा, ठीक है। तो उत्तर आप इसी से खोज खोज कर लिख देंगे, जैसे हमने गद्यांश में बताया उसी तरीके से पद्यांश में हो जाएगा। अथवा करके दो दिया रहेगा, एक आपको करना होगा। और पद्यांश में भी आपको क्या करना है, आपको क्वेश्चन बैंक में आज रात को दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार तेईस तक की पद्यांश जो भी पेपर में पूछा गया है, पेपर में जो आया उसको आपको तैयार कर लेना। उससे ज़्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं। उसमें आपको करना क्या है, अर्थ थोड़ा सा समझ लीजिएगा और पा, पाठ का नाम, चैप्टर का नाम और कवि का नाम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि इतना अगर याद रहेगा बाकी इनका क्वेश्चन का आंसर आप यहीं से दे पाएंगे। क्लियर बात? दस अंक यहाँ से आप अर्जित कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और जो लगातार रिपीटेड क्वेश्चन क्वेश्चन बैंक में है और दो हज़ार तेईस में जो पद्यांश पूछा गया उन सभी को एक बार जरूर देख लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा, ठीक है, पेपर के लिए। अब चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जो फाइव आपको मिलेगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो फाइव आपको मिलेगा ये रहेगा, कहता है क्वेश्चन नंबर फाइव के जो का है, कहता है कि निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख आपको करना, अधिकतम शब्द सीमा अस्सी शब्द में लिखना है। अब बच्चों ध्यान सुनिए, अस्सी शब्द में जब किसी भी लेखक या कवि का जीवन पर ध्यान सुनिएगा, किसी भी लेखक का कवि का लेखक या कवि का किसी का भी जीवन परिचय लिखेगा तो क्या उनका नाम, बचपन का नाम, उनके माता पिता का नाम, उनका जन्म स्थान कब हुआ था और उनकी शिक्षा क्या हुई थी, बस इतना लिखना। लास्ट में उनकी मृत्यु का डेट पता वो लिख दीजिएगा, आपका जीवन परिचय हो गया। विशेष मत लिखिएगा। और कोशिश करिएगा नाम जो है उनके माता पिता उनके नीचे आप अंडरलाइन कर लीजिएगा, या फिर आप उनको थोड़ा सा क्या आप उसको क्या क्या कर सकते हैं, कलर भी कर सकते हैं, ठीक है, उनको आप अंडरलाइन कर दीजिएगा, जिससे कि एग्जामर देखेगा तो आपको पूरा पूरा नंबर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये दो नंबर तीन नंबर जो आपको बच्चों यहाँ पर है, ये आपके क्या है जीवन परिचय लिखने के लिए, क्या है जीवन परिचय लिखने के लिए है, ठीक है, साहित्यिक परिचय वही हो गया लिखने के लिए। और दो नंबर आपके रचनाओं पर होगा, ठीक है, रचनाएं लिखने पर होगा, दो नंबर यहाँ से, टोटल पांच अंक हो जाएगा। तो अस्सी शब्द में लिखना है। अब आपको पता होगा कि अस्सी शब्द में हमें क्या क्या मेन मेन चीजें यहाँ पर लिखनी है। क्लियर बात?
चलिए, और बच्चों आपके लेखक तीन दिया रहेगा, एक दो तीन, जैसे यहाँ पर प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम। इसी तरीके से आप जीवन परिचय आज अगर नहीं याद किया तो बिल्कुल याद कर लीजिएगा। तीन दिया रहेगा, एक आपको करना हो, जो आपको याद है अच्छे से उनको आप करिएगा, ठीक है। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर पाँच के ख में भी आपको इसमें मिल जाएगा आपके निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियों का आपको वर्णन प्रकाश डालनी है। अधिकतम शब्द सीमा आपका अस्सी शब्द में ही यहाँ पर भी रहेगा, वहीं आपको काम करना है। तीन आपको यहाँ पर भी कवि का जीवन परिचय, जैसे यहाँ पर जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्सायन, अज्ञेय जी का दिया, तीन आपको दिया रहेगा। इसी तरीके से आपको यहाँ पर करना होगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर करना होगा। तो इस तरीके से आप करेंगे तो ये क्लियर हो गया। तो यहाँ पर आपको तीन तीन प्लस दो बराबर पाँच, वहीं आपका तीन अंक आपको जीवन परिचय साहित्यिक परिचय लिखने के, दो अंक आपको रचना लिखने पर आपको मिल जाएगा। उम्मीद है कि आप सभी यहाँ पर तैयार कर लिए होंगे, हमें यहाँ पर कहने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर बात, आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर जब सिक्स की तरफ बढ़ेंगे बच्चों, क्वेश्चन नंबर छः में ध्यान समझ लीजिएगा कि कहता है कि ध्रुव यात्रा कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। और ये आपको अधिकतम शब्द सीमा अस्सी शब्दों में रहेगा, या अथवा पंचलाइट अथवा बहादुर कहानी का सारांश लिखिए। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर छः में हम आपको बता देते हैं कि आपको कहानी पर उद्देश्य डालने के लिए मत करिएगा, आपको कोई भी कहानी का आपको सारांश लिख देना है। इस पर आपको अधिकतम शब्द सीमा अस्सी शब्दों में लिखना है और पाँच अंक यहाँ पर मिल जाएगा। आप प्रकाश मत डालिएगा, नहीं आपका मन क्वेश्चन कुछ छूटेगा, ठीक है। तो आप सारांश लिखिएगा, और सारांश हमने ऑलरेडी बता दिया, अगर नहीं पता है तो क्वेश्चन बैंक में उठाइए, तीन ठो कहानी है, तीनों कहानी को पढ़ डालिए, आप लिख देंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं। ये आपके क्वेश्चन में जो सात रहेगा वो स्वपठित खंड का भी आधार पर किसी एक खंड के प्रश्न का आपको उत्तर देने के लिए पूछ कहेगा। अधिकतम शब्द सीमा वही अस्सी शब्द में, पांच अंक इस पर भी रहेगा। लेकिन यहाँ आपको ध्यान में ये रख लेनी है कि आपके जिले में जो खंड काव्य चलता है उसी का आपको उत्तर यहाँ पर देना है। दो क्वेश्चन पूछा जाएगा पूछा जाएगा एक आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिएगा, पहला आपके मुक्ति यज्ञ खंड काव्य, दूसरा आपका त्यागपति, तीसरा है आपका सत्य की जीत, चौथा है आपका आलोक वृत्त और पांचवा श्रवण कुमार है और छठा जो है आपका रश्मि रथ है। अब जैसे जो वाराणसी वाले जिले होंगे, जिन अब जैसे कि वाराणसी में रश्मि रथी चलता है, बहुत सारे जिले में जो है रश्मि रथी चलता होगा, ये देख लीजिएगा। अगर नहीं पता क्वेश्चन बैंक अगर आपके पास होगा उसमें आप लोग खंड काव्य में देख लीजिएगा, आपके जिले में जो खंड काव्य वही पढ़ना है। अब पढ़ना क्या है ये सुन लीजिए आप सभी, आज रात को पढ़ना क्या, अगर नहीं तैयार है तो क्या पढ़ना क्या, जो भी आपका खंड काव्य होगा उसमें या तो किसी पात्र का आपसे चरित्र चित्रण पूछेगा, जो उसमें आपके आ, कह सकते हैं कि मुख्य जो पात्र मुख्य मुख्य जो पात्र, या तो आपके उसमें जैसे कोई पिक्चर देखते हैं तो उसमें एक हीरो रहता है, ठीक, एक आपका गुंडा रहता है, दो मेन पात्र हो जाते हैं। उसके बाद आपके उसमें आपके उसके सहयोगी हो जाते हैं, जैसे दोस्त का हीरो का दोस्त हो गया या हीरोइन हो गया। इसी तरीके से इसमें भी नायक नायिका भी हो सकते हैं, ठीक है। अब मजाक मत करिएगा आप सभी, पढ़ने में ध्यान रखिए, ठीक है। तो इसमें आपका नायक नायिका हो सकते हैं, तो इसमें आपको क्या करना, उनका आपको चरित्र चित्रण लिखने के लिए आएगा। अब कहेंगे सर इसमें हेडिंग डाल डाल कर लिखना होगा, तो अब ध्यान सुनेगा, अब या तो चरित्र चित्रण लिखने के लिए पूछेगा अथवा करके आपसे क्या पूछ लेगा भाई, आप अथवा करके पूछ ये सकता है कि क्या आपको किसी सर्ग का सारांश लिखने के लिए, सर्ग का सारांश। अब ये सर्ग का सारांश आपको याद होना चाहिए। अब सर्ग बोले तो क्या होता है, जैसे आप सभी बच्चे धारावाहिक तो देखते होंगे या धारावाहिक के बारे में कोई ना कोई आपने धारावाहिक देखा होगा, तो उसमें क्या होता है, एपिसोड होता है। आपने देखा कि आज पहले एपिसोड में इतना दिखाया गया था, दूसरे एपिसोड में इतना, तीसरे में एपिसोड में उतना, तो उस एपिसोड को यहाँ हिंदी में आप सर्ग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर प्रथम सर्ग में कहानी में क्या हुआ था, द्वितीय सर्ग में कहानी में क्या हुआ था, तृतीय सर्ग में कहानी में क्या हुआ था, वो सर्ग बाय सर्ग कहानी याद रखिएगा, या आप चरित्र चित्र लिख लीजिएगा, या उस कहानी का आपसे सारांश लिखने के लिए पूछा जाएगा। जैसे यहाँ कहा है, कहता है कि रश्मि रथी खंडकाव्य की कथा वस्तु संक्षेप में लिखिए। अब कहता अगर संक्षेप में लिखिए तो इसमें सभी सर्ग उपस्थित होंगे, इसमें सभी सर्ग का आपको डार लिख देना है। और ये कभी कभी कहता है कि इसमें प्रथम सर्ग का कथा वस्तु अपने शब्दों में लिखिए, या कहेगा कि रश्मि रथी खंडकाव्य के आधार पर इसमें देखिएगा कर्ण, इसमें रश्मि रथी में जो कर्ण वो मुख्य पात्र है, मुख्य नायक है, इनका चरित्र चित्र आपसे पूछा हुआ है। इसी तरीके से यहाँ पर जैसे कि कोई भी देख लीजिए, जैसे मुक्ति यज्ञ खंडकाव्य की कथा वस्तु संक्षेप में लिखिए, या मुक्ति यज्ञ खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र चित्र की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, या त्यागपति में देखिए त्यागपति खंडकाव्य के आधार पर हर्षवर्धन का चरित्र चित्र चित्रांकन कीजिए, या त्यागपति त्यागपति खंडकाव्य के चतुर्थ सर्ग देखिएगा, चतुर्थ सर्ग की कथा आपको याद रखनी। तो आपको करना क्या है, आप खंड काव्य, आप जो आपके जिले में खंड काव्य चलता है उसका सर्ग बाय सर्ग आप सारांश याद रखिएगा, और एक आध तो चरित्र चित्र आप मोटी मोटा देख लीजिएगा। और ऐसे आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा सारांश एक तो पूछा जाएगा अथवा करके, तो वह सारांश आप लिख लीजिएगा। पांच अंक आपको यहाँ से बिल्कुल आसानी से मिल जाने हैं, आपको ज़्यादा समय नहीं देना। चलिए, जैसा कि बच्चों हमने आपको बता दिया था कि पेपर के खंड क में आपको पचास क्वेश्चन आपके हिंदी से मिलेंगे, जो हमने बता दिया। अब आपका शुरू हो जाता है खंड ख। खंड ख से भी आपके पचास अंक के क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। आज रात जो बता रहे हैं इंपॉर्टेंट वही आपको पढ़ लेनी है। अब क्वेश्चन नंबर आठ के क में आपके हिंदी संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ से हिंदी में अनुवाद करने के लिए दो अंक आपको संदर्भ लिखने के लिए दिया रहेगा और पांच अंक आपको हिंदी में अनुवाद करने के लिए रहेगा। अब ध्यान सुनिएगा, दो दिया, एक देखिए एक गद्यांश ये दिया संस्कृत में, एक दूसरा अथवा करके ये दिया हुआ है। अब आपको करना है दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार तेईस तक के जितने भी गद्यांश आपको दिए उनका अर्थ आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा नहीं, पंद्रह दस बारह या पंद्रह क्वेश्चन होंगे क्वेश्चन बैंक में आप देखेंगे, उसी में से आपको एक मिल जाएगा। Chapter by chapter by chapter आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। और जो लगातार जैसे पाँच साल, छः साल, सात साल ये इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है, उन सभी गद्यांश को आपको देख लेना और दो हज़ार तेईस वाले गद्यांश को भी आपको देख लेना, क्योंकि उसमें से बहुत सारे गद्यांश आपको दो हज़ार चौबीस के पेपर में रिपीट करेंगे। आज रात को आपको यही कर लेना है। इसका तो क्वेश्चन नंबर आपके आठवें के जो ख रहेगा, ये आपके हिंदी पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ से हिंदी में अनुवाद करने के लिए हमने आपको कहा था, लेकिन समय न मिलने की वजह से हमने आपको करवा नहीं पाए। हो सकता है कि इसको हम कल सुबह में हम करवा सकते हैं, अगर समय मिला तो करवा देंगे, अन्यथा आपको क्वेश्चन बैंक में देखेंगे पंद्रह या सत्रह ठो दिया है, उन सभी को याद कर लीजिएगा, वही आएगा, वही अइबे करेगा, कोई दिक्कत नहीं, वही आएगा। पंद्रह सत्रह क्वेश्चन बैंक में दिया है, उसको आप तैयार कर लीजिएगा, उन उसी से आपका काम बन जाएगा। याद कर लीजिएगा जिस तरीके से हो सके, रट्टा मारना है जो भी मारना है कर लीजिएगा, आपको सात अंक यहाँ पर मिल जाएगा। दो अंक अनुवाद के लिए, दो सॉरी दो अंक संदर्भ के लिए, पांच अंक आपको अनुवाद हिंदी में करने के लिए। क्लियर बात? और वही काम करना, सत्रह पंद्रह सत्रह दिया है, याद कर लीजिएगा, जो रिपीटेड उसको और अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, आप यहाँ से भी सात अंक अर्जित कर लेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और क्वेश्चन नंबर जो नौ है ये बच्चों आपके क्या है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य प्रयोग करना है। ये आपको वही दो हज़ार सत्रह से लेकर के तेईस तक के जो क्वेश्चन आए वो एक बार देखें, क्योंकि इसमें चार ठो दिया है, कोई ना कोई आपको आ ही जाएगा। एक बार आप देख लीजिए, ज़्यादा समय इस पर व्यतीत मत करिए, कोई भी करेंगे आपका आ ही आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर जो दस है, क्वेश्चन नंबर दस का क कहता है कि निम्नलिखित शब्दों में के संधि विच्छेद का सही चयन आपको यहाँ पर करनी है। अब जैसे कि पहला क्या है, हिमालय का सही संधि विच्छेद आपसे पूछा है, तो स सही हो जाएगा, हिमदर आलय हो जाएगा। और दूसरा है कि कठोपनिषद का सही संधि विच्छेद आपसे पूछा हुआ है, तो इसका क्या हो जाएगा आपका ब हो जाएगा, कठधर उपनिषद, इसका सही आंसर होगा। तीसरा है अन्वेषणम का संधि विच्छेद पूछा हुआ है बच्चों, तो अन्वेषणम का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, अनुदन एषणम हो जाएगा, इसलिए अ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो संधि विच्छेद में भी वही आपको जो बोर्ड पेपर में आया हुआ क्वेश्चन उसको एक बार आप लोग देख लीजिएगा, बहुविकल्पी टिक कर लेंगे। ख है आपका इसी में कि निम्नलिखित शब्दों का विभक्ति और वचन आपको यहाँ पर करना, तो कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, तो वही दो हज़ार सत्रह से तेईस तक के आपके पेपर में जो दिया क्वेश्चन नंबर एक बार आप लोग देख लीजिएगा, वहां से आपका काम बन जाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कि आत्मनि शब्द में विभक्ति और वचन आपको बतानी है, तो इसका पहला का आपका दस सही हो जाएगा, सप्तमी विभक्ति एक वचन हो जाएगा। और दूसरा इसमें पूछा हुआ है कि नाम नाम शब्द में विभक्ति और वचन आपसे पूछा हुआ है, तो स सही हो जाएगा, षष्ठी विभक्ति बहुवचन, इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ बच्चों आप बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर जो ग्यारह है आपका, ग्यारह का है, कहता है निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ आपको चयन करके यहाँ पर लिखना है। ठीक है, ये आपको कर लेनी है। तो इसका जैसे पहले का आपका क्या सही हो जाएगा, कौन सा, सकल और शकल है, तो इसका ब आपका सही हो जाएगा। यानी एक सकल मीन्स क्या होता है संपूर्ण, एक शकल मीन्स क्या होता है खंड होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कहता है अंश और अंशु, तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा आपका, एक अंश मीन्स क्या होता है भाग होता है, एक अंशु मीन्स क्या होता है किरण होता है, तो ये आपका द इसका सही हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ख की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कहता है निम्न शब्दों में से किसी एक के दो अर्थ आपको यहाँ पर लिखना है। आपके पेपर में वही दो हज़ार सत्रह से तेईस तक वाले आपको कर लें। जैसे कि यहाँ पर धरा, मित्र, मित्र को का इसका दो अर्थ बता दीजिए। ठीक है, दोस्त, मित्र का क्या होगा दोस्त, साथी, इस तरीके से आप कर दीजिएगा। ठीक है, ये आप कर पाएंगे दो अंक यहाँ से। फिर ग है कि निम्नलिखित में वाक्यांशों में से किसी एक का सही शब्द का चयन करके आपको यहाँ पर लिख। अब यहाँ पर कहा हुआ है कि जिसकी कहीं भी अंत ना हो तो वो क्या होता है भाई आपका अनंत होता है। सिंपल सी बात, इसका सही सही हो जाएगा, ठीक है। और जानने की इच्छा रखने वाला क्या होता है भाई आपका जिज्ञासु होता है, ठीक है। घ है आपके निम्नलिखित शब्दों में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके आपको यहाँ पर लिखना है, तो दो वाक्य शुद्ध करके जो भी आपके क्वेश्चन दिया रहेगा उसमें से आप शुद्ध करके इसको लिख लेंगे, दो अंक आपको यहाँ से मिल जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर जो बारह है बच्चों ध्यान सुन लीजिएगा, ये आपका रस रस छंद अलंकार दो दो अंक आपका रहेगा। तो आपको क्वेश्चन बैंक में बच्चों ध्यान सुनिएगा, क्वेश्चन बैंक में जो रिपीटेड है वो आप रस तैयार कर लीजिएगा। जितने भी रस दिए हैं आपके चैप्टर में उसमें से एक को छोड़कर बाकी सभी रस तैयार कर लीजिएगा। दो दिया रहेगा, एक आपको वहां से मिल जाएगा। अलंकार में से एक अलंकार छोड़ दीजिएगा जो भी आपके क्वेश्चन बैंक में दिया रहेगा, जैसे छह दिया तो एक छोड़कर पांच तैयार कर लीजिएगा, उसमें से आपको मिल जाएगा। और वो उसका उदाहरण, परिभाषा, उदाहरण याद रखिएगा। छंद में जो भी छंद है उसमें से एक कम करके याद कर लीजिएगा, और उसमें से कोई भी आपको सोरठा, कुंडल या कुछ भी आपको उदाहरण परिभाषा और लक्षण से आपको दे। अब छह अंक आप यहाँ से अर्जित कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि समाचार पत्र में प्रकाशित विज्ञापनों के आधार पर लिपिक पद अपनी नियुक्ति के लिए, इस पर हमने ऑलरेडी आपको वीडियो बनाकर बता दिया है। और ऋण प्राप्ति के लिए बैंक में कैसे आप ऋण प्राप्ति करें, तो हो सकता है कि आज रात को भी इस पर आपको एक वीडियो मिल जाए, ठीक है। आपको समझा देंगे कैसे करना है, वो आप कर लीजिएगा, वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। निबंध में बहुत सारे मैंने वीडियो ऑलरेडी इंपॉर्टेंट बता दिए हैं, आपको करना क्या है। जैसे इसमें चार आपको निबंध दिया रहेगा, जैसे कि राष्ट्रीय एकता, वर्तमान समय, आतंकवाद की समस्या, पर्यावरण प्रदूषण निवारण, आधुनिक। अब बच्चों ध्यान सुनिएगा, क्वेश्चन बैंक में आपको करना क्या है, जितने भी क्वेश्चन बैंक में आपके मेन मेन जो भी रिपीट जो लगातार पेपर में आ रहे हैं, दस साल, पाँच साल, सात साल या इधर भी से लगातार आ रहे हैं, जैसे कि आपके ये चंद्रयान थ्री पर भी आपसे पूछा जा सकता है इस बार निबंध, तो इस पर हमने वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, बहुत सारे बच्चों ने देख लिया है, आप देखेंगे हिंदी वाले प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब करना क्या, ध्यान सुनिएगा आप लोग। अब क्या क्या करना है कि जो लगातार आपके आठ साल, सात साल, छः साल से या इधर भी से आपके देख सकते हैं तेईस से, यानी कि दो हज़ार बीस, बाईस, तेईस में आपका लगातार क्वेश्चन निबंध है, उनको आपको तैयार कर लेना। उसको करना क्या, आपको पढ़ना नहीं ज़्यादा, आपको हेडिंग एक बार देख लेनी है, उसके बारे में थोड़ा सा मोटा मोटा जान लेना है ताकि अगर आए तो आप कर पाएँ। अब दो, दो हेडिंग आपको हम आपको पेपर में अभी बता देते हैं। कोई भी आप निबंध लिखेंगे, प्रस्तावना जो रहेगा, ठीक है, प्रस्तावना ये आपका पहला हेडिंग रहेगा, और जो आपका अंतिम हेडिंग रहेगा, कोई भी आप निबंध में अंतिम हेडिंग आपका क्या रहेगा, उपसंहार कर, उपसंहार का रहेगा, ठीक है, उपसंहार का रहेगा, ठीक है, उपसंहार का रहेगा। प्रस्तावना का मतलब जैसे किसी भी मूवी का निष्कर्ष ट्रेलर होता है मोटी मोटा, वो उसके बारे में दे देंगे, आप बनाकर लिख देंगे। उपसंहार में किसी भी कहानी का निष्कर्ष होता है, निष्कर्ष कि आपने निष्कर्ष क्या निकाला वो होगा। बीच में पांच सात हेडिंग, दो तीन हेडिंग अपने मन से भी बनाकर लिख सकते हो, कोई भी हेडिंग डालेंगे कोई भी गलत नहीं होगा। क्लियर बात। चलिए यहाँ से आपका नौ अंक कंप्लीट हो जाते हैं। इसी तरीके से बिल्कुल आपको सेम पैटर्न में आपको पेपर आपको बाईस फरवरी को मिल जाएगा। आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सही बच्चे ध्यान देंगे। और सब अब कुछ नोट पॉइंट बात कर लेते हैं पेपर के नजरिए से, ठीक है। अब करना क्या आपको, अब ध्यान सुनो, पेपर में चले जाइएगा, कॉपी जब मिलेगा तो कॉपी को आप अच्छे से भरिएगा, ना ही समझ में आता है तो आपको करना क्या है, आपके जो भी क्लास टीचर हैं, जो भी गाइडिंग कर रहे हैं टीचर, उनसे आप पूछ लीजिएगा। डरना नहीं है क्योंकि वो आपके लिए ही आपको बिल्कुल प्रेम से बताएंगे, आपको गलती नहीं है। गलती करेंगे आपका काफ़ी दिक्कत होगा, हो सकता है कि ज़्यादा गलती होने से आपका कापी भी ना चेक हो। तो इस तरीके से इन सभी दिक्कतों को आने से पहले आपको क्या ना पूछ पूछ कर कर लेना है, ठीक है। और पेपर जब मिल जाता है बच्चों, आप जल्दी जल्दी लिखिएगा, जल्दी फास्ट लिखिए, क्योंकि हर साल बच्चे यही कंप्लेन करते हैं कि सर हमारा क्वेश्चन आ रहा था छूट गया। तो तेज लिखिएगा, तेज लिखना है और सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लेना है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। जो क्वेश्चन सबसे पहले आता है अच्छे से उसको आप करिएगा, जो नहीं आता है, ध्यान सुनो, जो नहीं आता है तो हिंदी है भाई, उसके बारे में कुछ ना कुछ आप जानते हैं, कुछ ना कुछ लिख करके आइएगा, आपको नंबर मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। लिख करके आना सभी क्वेश्चन को, आप देखेंगे आपको हिंदी में बढ़िया नंबर मिलेगा, ठीक है। तो आप सभी को पेपर के लिए बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। और जितने भी आपके पास समय बचे हुए हैं आप क्वेश्चन बैंक से फटाफट तैयार कर लीजिए, जो टॉपिक आपका नहीं तैयार उसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। और हमने जो भी इंपॉर्टेंट में बताना था वो हमने आपको बता दिया है। अब आपके पास समय बचा है, क्योंकि आपके पास अब ज़्यादा आप वीडियो देखने के चक्कर में मत पड़िएगा, क्योंकि ज़्यादा वीडियो देखेंगे आप परेशान होंगे। आप जो भी समय बचा आप खुद सेल्फ स्टडी करिए, क्वेश्चन बैंक से देखिए, जो भी रिपीटेड क्वेश्चन जो लगातार पेपर में क्वेश्चन आया उसको आप अच्छे से तैयार करके जाइएगा, पेपर देखेंगे आपका बेस्ट जाएगा, ठीक है। तो बाकी मिलते हैं दोस्तों। हाँ, एक चलते चलते आपको सभी को बता दें कि आ, आ, जब पेपर आप दे करके आइएगा तो आपको करना क्या, सिंपल सा, आपको WhatsApp number nine four five one zero nine four three five six पर आपको आ, पेपर भेज देना है, ठीक है, ताकि हम पेपर का सोल्यूशन आपको फटाफट बता दें, ताकि आप मिला करके फिर नेक्स्ट पेपर का तैयारी शुरू कर दें, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।